नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की एजित्रोमाइसिन टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है एजित्रोमाइसिन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और एजित्रोमाइसिन टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे की एजित्रोमाइसिन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Azithromycin एक salt name है Azithromycin टाबलेट को Egyptian को Agithral और Azisip आदी brand name से भी जाना जाता है Azithromycin टाबलेट 250 mg व पान 100 mg की strength में available है Azithromycin टाबलेट एक antibiotic दवा है Azithromycin टाबलेट का उप्योग शरीर में bacterial infection होने पर किया जाता है जैसे फेफरों में bacterial infection होने पर, pneumonia होने पर, खासी होने पर, पेट में infection होने पर, typhide होने पर, दातों या मसूरों में infection होने पर, जोडों या हड्डियों में infection होने पर, पेशाब में infection होने पर, और कान नाग गले या तवचा पर infection होने पर, Dr. Azithromycin tablet को लेने की सलाह दे सकता है इसके अलावा त्वचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, त्वचा पर कोई घाव होने पर, या त्वचा पर कोई इंफेक्शन होने पर भी डॉक्तर ऐजित्रोमाइसिन टाबलेट को लेने की सला दे सकता है। शरीर में infection होने पर बुखार हो सकता है इसलिए बुखार होने पर भी Dr. Azithromycin Tablet को लेने की सला दे सकता है इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी conditions है जिन में आपका Dr. Azithromycin Tablet को लेने की सला दे सकता है Side Effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Azithromycin Tablet की वज़े से कोई Side Effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Azithromycin Tablet की वज़े से कुछ Side Effects हो सकते हैं जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, बधजमी होना, भूप कम लगना, त्वचा पर रैशेस होना, त्वचा पर खुजली होना, मुह का स्वाद खराब होना, पेट में दर्ध होना, सिर्दर्ध होना और दस्थ होना आदी Side Effects Azithromycin Tablet की वज़े से हो सकते हैं कुछ व्यक्तियों में Azithromycin Tablet की वज़े से Liver Damage भी हो सकता है, इसलिए यदि किसी व्यक्ति को Azithromycin Tablet को लेते समय वचा या आखों का पीला पढ़ना, पेरों में सूजन होना और पेट में दर्ध होना आदी लक्षन होते हैं, तो ऐसी स्थिती में तुरंत ही डॉक्टर स परामर्श लेना चाहिए, अब हम डिसकस करेंगे की Azithromycin Tablet को कैसे लेना recommended होता है, Azithromycin Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Azithromycin 250 mg Tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं, या Azithromycin 500 mg Tablet को दिन में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं, Azithromycin Tablet को डॉक्टर तीन दिन से लेकर पाँच दिन तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं, Azithromycin Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती हैं, इसलिए आपको Azithromycin Tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ र लखनी चाहिए, Azithromycin Tablet को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए, जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने Azithromycin Tablet को लेने की सलाह दी है, क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक Azithromycin Tablet को लेने से Antibiotic Registance हो सकता है, और Antibiotic Registance होने पर वो Antibiotic दवा आपके श infection वापिस आ सकता है, इसलिए Azithromycin Tablet को केवल उतने समय तक ही लेना चाहिए, जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने Azithromycin Tablet को लेने की सलाह दी है, Azithromycin Tablet वाइरल infection होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है, अगर किसी व्यक्ति को लिवर Azithromycin Tablet को लेना recommended नहीं होता है, वैसे Azithromycin Tablet प्रेगनेंट महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है, लेकिन केवल ज्यादा जरूरत पढ़ने पर ही डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं को Azithromycin Tablet को लेने की सलाह देते हैं, स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Azith Azithromycin Tablet का सेवन करना recommended नहीं है, इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Azithromycin Tablet को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए, वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को ल झाल